आज हम बताने जा रहे हैं सुस्क और रुखी तप्चा के लिए दुख्द असनान बहुत लापकाडी सिध होता है दुख्द असनान में बहुत अधिकी दुख्द किया वर्शक्ता नहीं होती है वलकि थोरे से दुद में पर्योग से ही तप्चा दुधिया वा कोमल बनती है आधा कटोरी कच्चे या गुनगुने दूद में एक साफ सवच रुई का टुकरा भिगो कर चेरे गर्दन हातों अधी शरीर के अन्य अंगों पर पांस से दस मिनट तक नर्मी के शाद फिरें आप सुवईंग देखेंगे की रुई कितनी मैली हो गई है बीस मिनट के बाद धंडे अत्वा गुनगुने जल से धोलें यही दुगद अशनान है इस से तप्चा अशनिक्द बनती है इस पर्योग को निते करने से मोहां से चेरे की जहाईया दाग धब्बे जुर्णिया और खुर्द रापन अधी नश्ट होकर मुख मंडल की सुभा वाकांती में बिर्दी होती है तथा तप्चा का रंग निखरता है